हेलो दोस्तों, आज SAN KITCHEN में बन रहा है गोभी का बहुत ही टेस्टी कुरकुरा क्रिस्पी पकौड़ा। अभी मौसम चल रहा है ठंड का, इसमें बहुत सारा गोभी मिलते रहता है या बहुत और बहुत अच्छे अच्छे सारे सब्जी मिलता है। तो आज मैं चलती हूँ आप सभी के लिए गोभी का टेस्टी पकौड़ा। तो आप इसे चाय के साथ लेंगे तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा खाने में, और नहीं तो आप इसे इसी तरह भी खा सकते हैं। तो मैं गोभी का बहुत सारा पकौड़ा को बना ली हूँ। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मैं नई नई वीडियो को इंस्टाग्राम पर डालती हूँ, आप चाहे तो वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए गोभी का पकौड़ा बनाने के लिए मैं गोभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं इसे काट कर धोकर रख ली हूँ। गैस पे चढ़ा दी, इसमें मैं नमक को डाल दी हूँ। आधी चम्मच में नमक को डालकर ऐसे मैं पाँच मिनट के लिए इसे मैं पका लेती हूँ। आप इसे हल्का उबाल लें और उबाल कर आप इसे ठंडा होने दें। तो हमारा गोभी जो है ये हल्का उबल गया है, मैं गैस को बंद कर देती हूँ। इधर मैं बेसन को घोल लेती हूँ। मैं बेसन ले ली हूँ, इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, गरम मसाला को मैं डाल दी हूँ। और इसमें मैं सूजी को डाल देती हूँ। सूजी डालने से हमारा पकौड़ा जो है बहुत ही कुरकुरा बनकर तैयार होगा। इसमें मैं लाल मिर्च को डालती हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मैं बेसन को अच्छे से इसे घोल बना लेती हूँ। आप धीरे धीरे पानी को डालें और डालकर इसे अच्छे से आप इसे मिला लें। आप पानी को एक बार ना डालें, धीरे धीरे पानी डालकर आप घोल को अच्छे से इसे तैयार कर लें। पकौड़ा तो कोई भी सीजन में खा सकता है, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं घोल को तैयार कर इधर मैं तेल को गर्म कर लेती हूँ और बेसन में मैं गोभी को लपेट लेती हूँ और इसमें मैं डाल देती हूँ। मैं गोभी में बेसन को लगा लेती हूँ, इसे डालकर थोड़ी देर में इसे मैं पलटा लेती हूँ। आप दूसरी तरफ इसे पलटा लें। गोभी का पकौड़ा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे अपने घर में ज़रूर बना कर देखें, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप चाय के साथ या इसी तरह आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसे मीडियम फ्लेम पर आप अच्छे से इसे छानें तो आपका गोभी का पकौड़ा बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो हमारा गोभी का पकौड़ा बनकर तैयार है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। मैं दूसरी बार इसी तरह से छान लेती हूँ। मैं बेसन में गोभी को लगा लेती हूँ, लगाकर इसे एक एक करके मैं इसमें डाल देती हूँ। डालकर आप मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसे छान लें।
तो आप इसे थोड़ी देर पकने दें। आप पक जाएगा तो आप दूसरी तरफ़ इसे पलटा लें। तो मैं दूसरी तरफ़ इसे पलटा लेती हूँ। हमारा टेस्टी गोभी का पकौड़ा बनकर तैयार है। आप इसे खाइए और इंजॉय कीजिए। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो नई नई वीडियो को मैं इंस्टाग्राम पर भी डालती हूँ, आप चाहे तो वहाँ से भी देख सकते हैं। तो मैं मिलती हूँ आप सभी से कल नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें, हँसते रहें और मुस्कुराते रहें।